हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे आप कैसे एक bsf officer हो सकते हो और bsf पर आप कैसे ज्वाइन कर सकते हो और bsf में कौन सा कौन सा कैटेगरी रहती है और bsf बनने के लिए आपके पास क्या एज चाहिए, कितना एजुकेशन Qualification आपको चाहिए, कितना मार्क्स चाहिए और हम एग्जाम प्रोसेस के भी बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर कर कर। तो पहले हम जान लेते हैं bsf का full form क्या है। bsf का full form जो होती है वो है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, जिसको हिंदी में कहती है भारतीय सीमा सुरक्षा बल। और इनका शुरुआत हुआ था 1965 में, 1 दिसंबर को इनका शुरुआत हुआ था। bsf का जो बेसिकली काम रहती है वो देश की सीमा क्षेत्रों में रहने वाले जो लोग हैं उनको सुरक्षा देना और इनके अलावा उनका जो काम रहती है वो गैर कानूनी से अगर कोई देश में घुसने का कोशिश करेंगे उनको रोकने का काम bsf का ही है। आप जान लेते हैं bsf के अंदर कौन सा कौन सा पोस्ट रहती है। फर्स्ट आती है कांस्टेबल, उसके बाद हेड कांस्टेबल, उसके बाद असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर और असिस्टेंट कमांडेंट, इन सारे कुछ पोस्ट अवेलेबल रहती है। आप जान लेते हैं bsf बनने के लिए जो आपका एज होना चाहिए, आपका एज मिनिमम 18 से 25 साल तक होना चाहिए। आप अगर जनरल है तो आपको 18 से 25 साल आपका एज होना चाहिए। आप अगर एससी या एसटी हो, एससी या फिर एसटी हो तो आपके लिए 3 वर्ष का छूट मिलती है। अगर आप ओबीसी हो तो आपको 5 वर्ष का छूट मिलती है। आप जान लेते हैं इनका एजुकेशन Qualification के बारे में। एजुकेशन Qualification जो होना चाहिए वो 10वीं पास और 12वीं पास होना आपका बहुत ज़रूरी है। अगर आप किसी अधिकारी पद के लिए अप्लाई करते हो तो आपके लिए बैचलर डिग्री होना बहुत ज़रूरी है। विश्वविद्यालय से बैचलर डिग्री होना बहुत ज़रूरी है। इन सारी कुछ देखकर आपको फॉर्म फिलअप कर लेना चाहिए। उसके बाद आपको शारीरिक परीक्षा के लिए आपको बुलाई जाती है, जहां पर आपको 100 अंक का क्वेश्चन रहती है। सॉरी क्वेश्चन नहीं, शारीरिक फिटनेस यानी कि फिजिकल फिटनेस के अंदर 100 अंक की रहती है। आपको जितना हो सके अच्छा नंबर लेकर आना चाहिए। उसके बाद आपका लिखित परीक्षा होती है। लिखित परीक्षा जो होती है वो भी 100 अंक का होती है और 50 क्वेश्चन रहती है और 100 अंक का नंबर होती है आपका। उसके बाद आपका मेडिकल होती है, जहां पर आपका आंख का जांच की जाती है, बोलने का क्षमता जांच की जाती है और सुनने का क्षमता भी जांच किया जाती है। इन सारे कुछ क्राइटेरिया पूरी करने के बाद आपको इंटरव्यू में बुलाया जाती है और इंटरव्यू जो है आपका 200 अंक का होती है और 200 अंक में से आपको सारी क्वेश्चन का सही सही जवाब देना है। इन सारे क्राइटेरिया पूरी करने के बाद, इन सारे क्वालिफाई करने के बाद आपको bsf officer आप बन जाओगे। और bsf का जो एग्ज़ाम है वो एसएससी और यूपीएससी द्वारा कंडक्ट किया जाती है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अगर चैनल में नया है तो Subscribe बटन पर क्लिक कर कर बेल आइकन को दबा लीजिए।